बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं करेले। बहुत लाजवाब और उम्दा रेसिपी है। आपके बहुत उम्दा करेले बन सकते हैं इस रेसिपी से। और करेलों में बहुत कड़वाहट होती है, वो कड़वाहट हम ख़त्म करके आपको बताएंगे ये कड़वाहट कैसे ख़त्म होगी। तो ये बहुत लाजवाब रेसिपी है और आसान भी। तो अब फिर हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमारे पास करेले हैं, एक किलो वॉश कर लेंगे और अब हम इन्हें छीलेंगे। तो देखिए, छीलने का भी तरीका होता है। अक्सर लोग ऐसे छीलते हैं, इसको बहुत ज़्यादा छील देते हैं और Karela काफ़ी ज़ाया हो जाता है और समझते हैं ज़्यादा छीलने से कड़वाहट ख़त्म हो जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप चाहे कितना भी छील दे, कड़वाहट जो है वो ही रहेगी। लेकिन कड़वाहट ख़त्म करने का एक तरीका है, मैं आपको बताऊंगी। कंप्लीट कड़वाहट ख़त्म हो जाती है। लेकिन हम छीलेंगे इस तरह, इसके हल्के हल्के से जो उभरे हुए पार्ट है हम वो हटाएंगे हल्के हाथ से। तो आप देख सकते हैं हमने किस तरीके से ये हटाया है। इस तरीके से हम इसे क्लीन कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, इस तरह हमने ये साफ़ कर लिया और फिर दो पीस करेंगे। अंदर जो इसका गूदा है, जो सीड है, वो हटा देंगे। और करेला हमारे छोटे साइज़ का होना चाहिए और छोटे साइज़ के करेले में कड़वाहट भी कम होती है और बिल्कुल फ्रेश, ताज़ा, कुरकुरा सा होना चाहिए। तो इस तरह बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग करेंगे, इससे भी कड़वाहट ख़त्म होती है। ये तरीके होते हैं कड़वाहट ख़त्म करने के। जितना बारीक हम काटेंगे उतनी कड़वाहट ख़त्म होगी। वो कैसे ख़त्म होगी, इसमें हम नमक लगाएंगे। एक किलो करेले में पाँच टेबल स्पून फुल भर के नमक चाहिए और नमक की नमी जो होती है करेले में लगेगी और ये पानी छूटेगा और सारा कड़वाहट बाहर कर देगा। नमक मलने के बाद हम इसे रख देंगे बीस मिनट या आधा घंटे के लिए। तो नमक लगाने की यही वजह है, नमक जो नमी होती है नमक में और ये पानी सारा रिलीज़ कर देगा करेला। और ये रेसिपी मैंने काफ़ी वक्त पहले बना के रखी थी, मैं अब अपलोड कर रही हूँ। तो उस वक्त टमाटर प्याज काफ़ी सस्ता था, लेकिन आप परेशान ना हो, आप कम टमाटर प्याज भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए और रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा कम टमाटर प्याज इस्तेमाल करने से भी। तो देखिए, इसे रखे हुए तकरीबन जो करेले हमने रखे थे आधे घंटे बाद अब हम आ, इसे निचोड़ेंगे। हमें अच्छे से निचोड़ना है, जितना हो सकता है हम पानी निकालेंगे करेलों में से, सारा कड़वा पानी निकलेगा। बस हम इसे अच्छे से निचोड़ेंगे। आप चाहे तो मल मल के कपड़े में डाल के भी निचोड़ सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही निचोड़ूंगी। तो बहुत अच्छे से मैं निचोड़ लूँगी अपनी पूरी ताकत लगा कर। तो देखिए कितना ड्राई हो गया ये, तो कितना ज़्यादा पानी निकला, ये होता है सारा कड़वा पानी जो निकल चुका है। तो ये हमारा करेला है जो निचोड़ के हमने रख लिया। अब हम इसे वॉश करेंगे। बड़ा बाउल में हमने ये डाल दिया करेला सारा और काफ़ी पानी डालेंगे और अच्छे से हम इसे हिलाएंगे।
ताकि ये पानी करेलों में अच्छे से मिक्स हो और जो कड़वाहट बाकी है वो सारी निकल जाए। इस तरह हम करेंगे। करने के बाद फिर हम इसे भी निचोड़ेंगे। इस अमल को हम दो तीन मरतबा दोहराएंगे, ठीक है। तो इसे हम निचोड़ लेंगे, जो पहले निचोड़ता इसी तरह निचोड़ना है, कस कस के इसका सारा पानी निकालना है। तो मैं ये सारा कर लूँगी। तो ये देखिए मैं कर चुकी हूँ एक मरतबा, ठीक है। दोबारा से फिर मैं कर रही हूँ, ठीक है। इसी तरह करना है, ये दोबारा भी कर चुकी हूँ, कस के पानी निचोड़ना होता है। तो ये देखिए अब कुकिंग की तैयारी हम करते हैं। तो एक पैन में हम ऑयल गरम करेंगे। एक कप ऑयल ले रही हूँ मैं, तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, एक कप ऑयल से कम नहीं लेंगे हम, ठीक है। हमें करेले भी इसमें फ्राई करने हैं, हाई फ्लेम करके हम करेले डाल देंगे और इसे फ्राई करेंगे। मकसद इतना कलर देना है करेलों में जो इसका कलर ला, लाइट सुनहरी हो जाए, डार्क कलर नहीं देंगे, लाइट सुनहरी। देखिए कितना अच्छा लाइट सुनहरी कलर हो गया। और हम फ्लेम बंद करके और फटाफट ये करेले सारे बाहर निकालेंगे, ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ेंगे। ये फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त फ्राई हुए हैं। उसी ऑयल में हम प्याज डाल देंगे हाई फ्लेम करके। प्याज एक सी कटिंग की हुई होनी चाहिए, तो मैंने कटर से कटिंग की थी, एक सी कटिंग है और इसे हम फ्राई करेंगे। तो देख रहे हैं आप लाइट कलर है, पिंक कलर, ठीक है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे, लहसुन अदरक एक एक टेबल स्पून है, चार पांच हरी मिर्ची सीट हटा देंगे और बारीक कटिंग करेंगे। टमाटर मैंने जब लिए थे उस वक्त ये मैंने आधा किलो टमाटर लिए हैं, आप एक पाव भी टमाटर ले सकते हैं। और मैंने एक किलो प्याज ली थी, आप डेढ़ पाव भी प्याज ले सकते हैं, ठीक है। तो बस हम ये सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद हम इसकी भुनाई करेंगे। हाई फ्लेम करके भुनाई की है हमने, और बिल्कुल भी बीच में हमने कवर नहीं लगाया था, ना लो फ्लेम की थी, बस हाई फ्लेम में भुनाई करनी है। और इसमें से सारा जो ऑयल सेपरेट होना चाहिए, बस अच्छे से हम भुनाई कर लेंगे। भुनाई करने के बाद हम लो फ्लेम करेंगे, कुछ स्पाइसी ऐड करेंगे। स्पाइसी अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐड कर रही हूँ सुरख मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, हल्दी एक टीस्पून, दरदरा धनिया ऐड करेंगे हम वन बाय हाफ टेबल स्पून। आप प्याज टमाटर कम करेंगे तो थोड़े स्पाइसी भी कम करने पड़ेंगे आपको। नमक हम एक टीस्पून ऐड करेंगे, हमने करेलों में भी नमक लगाया था तो एक टीस्पून नमक ऐड कर चुके हैं। गरम मसाला पाउडर एक टेबल स्पून ऐड कर देंगे और ये हम भूनेंगे। तो बस इसे भी हम कवर नहीं करेंगे, बस अभी फ़ौरन ही भूनेंगे इसे, ठीक है। हल्की आंच में हम भून रहे हैं। मैंने चिकन पाउडर ऐड किया है एक टेबल स्पून, बहुत मज़े का फ्लेवर बन जाता है, यकीन जाने बहुत जो फ्लेवर जितने भी डालें ना सबका जायका उड़ जाता है। तो आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं यही कहूँगी आप ज़रूर डालिएगा, बच्चे भी बहुत शौक़ से खा लेंगे, बहुत अच्छा सा फ्लेवर बन जाता है चिकन पाउडर से। तो बस ये हम भुनाई कर चुके हैं, हल्की आंच में हम भुनाई करेंगे। मसाले हमारे जलने नहीं चाहिए, ऑयल निकलना चाहिए जो निकल चुका है। अब हम ये करेले डाल देंगे, बस ये करेले डालेंगे और मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी।
ठीक है, बस इतना सा पानी ऐड करना है, फिर से मैं मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के बाद लो फ्लेम करके कवर लगा दूँगी, इसका सारा पानी भी ड्राई हो जाएगा। पानी है तो आप इसको ड्राई कर सकते हैं। तो ये तैयार है पंद्रह मिनट बाद। और आप जब इसे बना के खाएंगे ना, इसी रेसिपी को फॉलो करके, आपको यकीन ही नहीं आएगा हम ये करेला खा रहे हैं। क्यों? इसमें कड़वाहट होती नहीं है, मामूली सी होगी तो होगी, तो होती नहीं है कड़वाहट। तो आप इसी तरीके से बनाइएगा, आपकी बहुत उम्दा ये रेसिपी बनेगी। और पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मैं आपसे ज़्यादा चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।